नमस्कार दोस्तों, NIFTY BABA चैनल के इस weekly zero loss option strategy में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम हर वीक आपको बताते हैं कि कौन सी कॉल या पुट सेल करनी चाहिए ताकि आपको फ़ायदा हो सके, आपको प्रॉफिट हो सके। ये वीडियो आपकी डिमांड पर ही बनाई जाती है, तो आइए चलते हैं, शुरू करते हैं। देखिए, ये निफ्टी जो है इस बार इसने एक न्यूट्रल ट्रेंड ये कैंडल बनाई है, पर जिस हिसाब से पूरी वर्ल्ड मार्केट डाउन है उससे यही शो हो रहा है कि मार्केट में अभी और गिरावट आएगी। और इस गिरावट की शर्त क्या है, अगर निफ्टी ने सत्रह चार सौ पचास तोड़ा तो मार्केट में काफ़ी भारी गिरावट आएगी। तो इसलिए हम आपको जो स्ट्रेटजी बता रहे हैं उसे ध्यान से सुनना, उसमें स्ट्रेटजी क्या है। अब मैं आता हूँ आपके ऑप्शन चेन में और एक तरफ ये भी देख दिखा देता हूँ थोड़ा सा। देखिए, अगर निफ्टी सत्रह चार सौ पचास के नीचे खुली तो आपने सत्रह छः सौ की कॉल बेचनी है, जो कि है तकरीबन सताईस जनवरी में दिखाता हूँ आपको, जो है एक सौ छप्पन रुपये की। और इसमें आपने जो स्टॉप लॉस रखना है वो रखना है सत्रह पाँच सौ दस का। ये तो थे है एक रिस्की ट्रेड जिसमें 90% चांसेस हैं कि आपको प्रॉफिट होगा। अगर सत्रह चार सौ पचास टूटा तो हमें सत्रह तीन सौ पचासी, सत्रह दो सौ अस्सी और सत्रह एक सौ पचास तक मिल सकते हैं। और आपकी जो कॉल है सत्रह छः सौ की, चाहे आप इंट्राडे में ही प्रॉफिट बुक कर सकते हैं अगर सत्रह दो सौ अस्सी या सत्रह एक सौ पचास तक डिप मारती है। तो अब हम आते हैं जीरो लॉस में। तो जीरो लॉस में क्या करना है, हमने जो कॉल बेचनी है वो बेचनी है सत्रह नौ सौ की। सत्रह नौ सौ की कॉल बेचिए जो इकतालीस बयालीस रुपये की है। और आपने क्या करना है, जैसे ही ये निफ्टी सत्रह आठ सौ बीस क्रॉस करे तो सत्रह नौ सौ की कॉल में से आपने निकल जाना है। ये ध्यान रखना है कि जैसे ही सत्रह आठ सौ बीस क्रॉस करे, ऊपर आए सत्रह आठ सौ बीस के ऊपर, तो आपने सत्रह नौ सौ की कॉल में से निकल जाना है। ऐसा नहीं है कि आपको लॉस हो जाएगा, क्योंकि अभी भी आप अगर बेचें और अगर धीरे धीरे भी मार्केट ऊपर आई तो ये सत्रह नौ सौ की कॉल धीरे धीरे जीरो ही हो जाएगी, चाहे जितनी चाहे मार्केट ऊपर आ जाए। पर अगर सत्रह नौ सौ को क्रॉस करेगी तभी ये इसमें पॉइंट बढ़ेंगे, वैसे इसमें डाउनवर्ड ही डाउन चलती चली जाए। तो इसमें आपने बयालीस रुपये की आप कॉल इसमें बेच सकते हैं, जो कि काफ़ी सेफ है। और इसमें ये थर्सडे तक आपकी ये जीरो हो जाएगी। और अगर मान लीजिए आप बिल्कुल ही चाहते हैं कि हमें लॉस ना हो और प्रॉफिट ही रहे, जैसे ही सत्रह आठ सौ बीस के ऊपर जाए सत्रह नौ सौ की जो कॉल बेची हुई, हुई होगी आपने, वो आपने उसमें से निकल जाना है। और फिर क्या करना है, फिर आप एक ये ट्रिक खेल सकते हैं कि अगर आपने मान लीजिए इकतालीस रुपये की कॉल बेची है और आपने फिर क्या करना है, तीन फरवरी की कॉल पकड़ लेनी है। तीन फरवरी की आप जो भी अच्छी लगे, आप चाहे अठारह तीन सौ की कॉल पकड़ लीजिए। क्यों क्यों कह रहा हूँ मैं कि जैसे ही ये सत्रह आठ सौ क्रॉस करेगी, सत्रह आठ सौ बीस क्रॉस करेगी, तो ये सत्रह नौ सौ तरतालीस और अठारह एक सौ पचास तक चले जाएगी। और आप अगर चाहें तो अठारह दो सौ की कॉल या अठारह एक सौ पचास या अठारह एक सौ की कॉल आप तीन फरवरी की खरीद सकते हैं, जिसमें आपको भारी प्रॉफिट होगा। और आपने जो पुट सेल की होगी उसमें अगर कोई नुकसान बाय चांस हो भी जाता है तो आपको यहाँ से प्रॉफिट, भारी प्रॉफिट हो जाएगा। मतलब आपके दोनों हाथ में लड्डू होंगे। या तो मार्केट अगर सत्रह नौ सौ क्रॉस ही ना कर पाए, वैसे तो अगर मार्केट रिकवर भी हुई तो सत्रह नौ सौ क्रॉस करना अभी मुश्किल लग रहा है, क्योंकि मार्केट काफ़ी ज़्यादा फंसी हुई है, कॉल राइटिंग काफ़ी हैवी हो रही है। क्योंकि देखिए अठारह हज़ार तक काफ़ी हैवी कॉल राइटिंग है, तो ये अठारह हज़ार तक का जो कॉल राइटर है ये इतनी आसानी से मार्केट को ऊपर आने नहीं देगा। ये मैं आपको दिखा भी देता हूँ सताईस जनवरी की, ये देखिए अठारह हज़ार पे तकरीबन नब्बे लाख कॉल राइटर है और मैं आपको सत्रह नौ सौ की कॉल बेचने के लिए कह रहा हूँ। तो आप ये हिसाब लगा लीजिए कि अगर आपने ये इकतालीस रुपये की कॉल बेच ली और अगर बाई चांस और सॉरी अगर बाई चांस सत्रह आठ सौ बीस क्रॉस हो भी गया तो आपने अगली कॉल जो होगी अठारह एक सौ पचास वाली वो आपने ख़रीद लेनी है या अठारह एक सौ वाली कॉल भी खरीद लेनी है। तब आपको जो भी यहाँ से थोड़ा बहुत लॉस हुआ भी होगा तो वो प्रॉफिट में हो जाएगा। याद रखिए जब तक वो कॉल जो जब तक स्पॉट क्रॉस ना हो जाए तब तक हमें कभी लॉस नहीं होता कॉल में, कॉल जिसने बेची हो। सत्रह नौ सौ के ऊपर जाने पर ही कॉल में पैसे पड़ेंगे, तब तक ये कॉल में एक गिरावट ही रहती है जो कि टाइम दिखे खाता चला जाता है, इसका डेल्टा खाता है और डेल्टा जो कि टाइम के साथ रिलेटेड होता है तो वो धीरे धीरे उसको जीरो पे ले आता है। तो यही कारण है हमने बताया कि सत्रह आठ सौ बीस के ऊपर जाने पर आपने उस जो कॉल बेची होगी वो रिकवर कर लेनी है और अठारह एक सौ पचास की कॉल फिर खरीद लेनी है। वो भी कब खरीदनी है मैं थोड़ा सा और बता दूं। जैसे ही ये सत्रह नौ सौ तरतालीस क्रॉस हो या सत्रह नौ सौ पचास, तब आप अठारह एक सौ पचास की जब कॉल खरीदेंगे तो वो एक ही झटके में आपको अठारह एक सौ पचास तक वो सारा प्रॉफिट मिल जाएगा। मतलब हमने आपको इमरजेंसी में भी बता दिया कि अगर मान लो बाई चांस आपको लॉस हुआ भी, मार्केट रिकवर हुआ, वैसे तो मार्केट रिकवर के चांसेस काफ़ी कम है, एक परसेंट ही है कि यहाँ पे मार्केट रिकवर हो, क्योंकि डेमा भी है। क्यों कह रहा मैं सत्रह आठ सौ बीस, क्योंकि ट्वेंटी डेमा है सत्रह सात सौ अस्सी पर और सत्रह आठ सौ पर जो कॉल राइटर है वो काफ़ी अग्रेसिव रहेगा और धीरे धीरे मंडे ट्यूसडे को कॉल राइटर और भी अग्रेसिव हो जाएगा सत्रह आठ सौ पर। सत्रह नौ सौ की जो कॉल आपको बेचने के लिए बताई जा रही है वो काफ़ी सेफ है। तो उम्मीद है आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद है जरूर लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।